सांत्यों किसान रेल सेवा देश के किसानों की आबंतनी बढ़ाने की दिशा में भी एक बहुत बड़ा कदम है। इसमें खेती से जूड़ी अर्थवबस्ता में बड़ा बढ़लाव आएगा। इससे देश की कोल्ड सप्लाई चेन की ताक़ भी बढ़ेगी। सबसे बड़ी बात ये कि किसान रेल से देश के 80 प्रतिशत से अधीक छोटे और सिमान किसानों को बहुत बड़ी शक्ती मिली है। इमें इसलिए कह रहा हूँ कि इसमें किसानों के लिए कोई न्यूनतम मात्रा ताय नहीं की गई है। अगर कोई किसान 50-100 किलो का पार्सल भी भेजना चाहता है तो वो भी भेज सकता है। यानि छोटे किसान का छोटे से छोटा उत्पाद भी कम किमत में सही सलामत बड़े बाजार तक पहुँच पाएगा। मैंने कहीं पढ़ा था कि अब तक का जो रेलिवे का सबसे छोटा कंसाइनमेट है वो अनार का तीन किलो का पैकेट किसान रेल में ही बेजा गया। यही नहीं एक मुर्गी पालक ने सत्रा दर्जन अंडे भी किसान रेल से बेजे हैं। साथियों भंडारन और कोल्ड स्टोरेज के अभाव में देश के किसान का नुक्षाम हमेशा से एक बड़ी चुनोती रहा है। हमारी सरकार भंडारन के आधुनिक ववस्ताओं पर सप्लाई चेन के आधुनिक अरण पर करोडों करोड का निवेश्तों करी रही हैं। किसान रेल जैसी नई पहल की जा रही है। आजादी के पहले से भी भारत के पास बहुत बड़ा रेलवे नेटवर्क रहा है। कोजी भी पहले से मौजुद रही है। अब किसान रेल के माद्यम से इस सक्ति का बहतर इस्तभाल होना शुरू हुआ है।